Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे एक बार फिर से बहुत ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं iPhone X के ऊपर हम अपनी एप्लीकेशंस को कैसे लॉक लगा सकते हैं, चाहे Face I D से चाहे पासकोड से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कौन सा iOS version मैं करंटली iPhone X के ऊपर यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो sixteen point seven point seven का ये नया लेटेस्ट अपडेट चल रहा है अब तक का iPhone X models के लिए। इसलिए अगर आपके पास भी है iPhone X और आप यहाँ पर अपनी एप्लीकेशंस को लॉक करना चाहते हो, मेक श्योर रखें कि इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें ताकि आप सभी अपनी एप्लीकेशंस को इजीली लॉक कर पाओ। सो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी से इस वीडियो को। सबसे पहले गाइज आपको यहाँ पर शॉर्टकट्स की एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है अपने डिवाइस पे। अगर आपके फ़ोन में ये एप्लीकेशन नहीं है तो ऐप स्टोर में से ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करिएगा। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ये है इसका सिंपल सा इंटरफेस। यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑटोमेशंस पे जाना है और यहाँ पर आपको प्लस का आइकॉन देखने को मिल जाएगा। इस आइकॉन के ऊपर टैप करो और यहाँ से आपको क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशंस के ऊपर टैप करना है। स्वाइप अप करोगे तो यहाँ पर आपको ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ से ऐप की ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर जो लिखा है ऐप, यहाँ पर चूज़ के ऊपर आपको टाइप करना है। यहाँ से आपको अपनी एप्लीकेशन को सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैं अपनी ऐप स्टोर की एप्लीकेशन को और साथ में यहाँ पर अपनी बुक्स की एप्लीकेशन को यहाँ पर लॉक लगाना चाहता हूँ अपने Face I D से, अपने पासकोड के साथ। तो यहाँ पर मैंने सिंपली इसे डन के ऊपर टैप कर देना है। अब आपको यहाँ से इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट के बटन पे टैप करोगे तो यहाँ पर आपको ऐड एक्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ से ऐड एक्शन के ऊपर टाइप करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है लॉक। जैसे ही यहाँ पर लॉक टाइप करोगे आपके सामने लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर लॉक स्क्रीन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट करना है। आस्क बिफोर रनिंग की ऑप्शन को आपने ऑफ करना है और don't ask के ऊपर आपको टैप कर देना है। इन दोनों ऑप्शंस को ऑफ ही रखना है, वरना आपको ये नोटिफिकेशंस प्रोवाइड करेंगी जब भी ये शॉर्टकट रन होगा, जब भी आप उन एप्लीकेशंस को ओपन करोगे। तो इसीलिए इनको ऑफ ही रखें। उसके बाद आपको डन के ऑप्शन के ऊपर टैप कर देना है। अब आप देख सकते हो हमने लॉक करी थी अपनी बुक्स की एप्लीकेशन और ऐप स्टोर की एप्लीकेशन। तो चलिए ओपन करते हैं हम अपनी ऐप स्टोर की एप्लीकेशन को। तो जैसे ही मैं ओपन करूँगा तो ये लॉक स्क्रीन आपको शो करेगा। अब आपको यहाँ पर अपनी लॉक स्क्रीन का पासकोड जो है वो एंटर करना है। जैसे ही एंटर करोगे आपके सामने आपका ऐप स्टोर जो है वो ओपन हो चुका है। तो दूसरे नंबर पर हमने लॉक करी थी बुक्स की एप्लीकेशन। तो बुक्स की एप्लीकेशन मैं टैप करता हूं तो ये लॉक स्क्रीन के ऊपर आपको शो कर रहा है। तो यहाँ से भी आपको स्वैप करना है, या अपनी Face I D use कर सकते हो या अपने लॉक स्क्रीन के पासकोड को चूज़ कर सकते हो। तो ऐसे आप अपनी एप्लीकेशंस को लॉक लगा सकते हो ईजिली iPhone X के ऊपर। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं अगली वीडियो में। So thanks for watching.